दोस्तों WhatsApp पर हम लोगों के जब फ़ोटो या वीडियो या फिर ऑडियो कोई सेंड करता है तो वह अपने आप डाउनलोड हो जाती है। जो बिना काम की होती है वो भी हो जाती है और काम वाली हो जाए तो अच्छी बात है ही। तो हम कैसे WhatsApp में कुछ ऐसी सेटिंग करें कि वह अपने आप ना डाउनलोड हो, जिसे हम चाहें वही डाउनलोड हो या जब हम क्लिक करें तभी डाउनलोड हो। तो यह सेटिंग आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। पूरी वीडियो देखिएगा, बहुत अच्छे से बताऊंगा आपको, क्योंकि यहाँ पे ना डेटा तो हम लोग का लॉस होता ही है जब डाउनलोड होता है तो साथ साथ स्टोरेज भी भर जाता है। तो ज़रूर ये सेटिंग कर लीजिए। बिना किसी देर हम इस वीडियो में बढ़ेंगे आगे। स्वागत करेंगे आपका अपनी इस यूट्यूब चैनल Tech Jano Sikho पर। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों मैं लाइव स्क्रीन पर आ गया हूँ। जैसे हम अपने WhatsApp को ओपन करते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन के डेटा को चालू करते हैं, तो जैसे ही किसी की फ़ोटो या कोई वीडियो आई रहती है, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो अपने आप ना यह सारा डाउनलोड हो जाता है। देखिए वीडियो भी हो गया, फ़ोटो भी हो गया। और इसके बाद भी यदि कोई फ़ोटो और वीडियो हमें भेजता है ना तो डायरेक्टली वह फ़ोटो और वीडियो हमें डाउनलोड हो जाता है। ठीक है, जैसे देखिए कि इस पर कोई और फ़ोटो वीडियो अभी आता है ना तो अपने आप वो भी डाउनलोड हो जाएगा। देखिए आ रहा है, डाउनलोड होता चला जा रहा है। इसे हम कैसे बंद करें, आइए आपको बताते हैं कि अपने हिसाब से डाउनलोड हो। हमें अपने WhatsApp में ना कोने पर तीन बिंदु दिखेगी कॉर्नर पे, या फिर थ्री डॉट दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे ना तो एक सेटिंग का आइकन आएगा। ठीक है, जब सेटिंग के आइकन पे आप क्लिक करते हैं तो आपको नीचे स्लाइड करना है। ठीक है, ऐसे नीचे स्लाइड करिएगा। नीचे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखेगा स्टोरेज एंड डेटा का। ठीक है, इसी पे आपको क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आखिरी में एक ऑप्शन होगा मीडिया auto download, और यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया होगा। ठीक है, बारी बारी से सभी पे आपको चेक करना, कैसे करना आइए बताते हैं। यदि आप चाहते हैं कि अपने से ना डाउनलोड हो, आपके अनुसार डाउनलोड हो, तो आपको देखिए सबसे पहले यहाँ पे वेन यूजिंग मोबाइल डेटा, मतलब जब आप मोबाइल डेटा यूज करते हैं तो यहाँ पे देखिए चारों पे चेक मार्क लगा हुआ है ना, तो मोबाइल डेटा से चारों डाउनलोड होगा अपने आप। तो इसको चारों को हटा के ओके कर दीजिएगा, तो अपने आप के अनुसार होगा। ठीक ना, जब आप कहें करेंगे तभी होगा आपके अनुसार। नीचे है वेन कनेक्टेड वाईफाई, इस पर भी लगा होगा, इसको भी हटा के ओके कर दीजिए। फिर होगा वेन रोमिंग, इस पर भी क्लिक करिए, इस पर भी लगा होगा, हटा के ओके कर दीजिए। तीनों पे no media, no media, no media हो गया। अब आप अपने अनुसार से डाउनलोड करेंगे। आइए लाइव दिखा देते हैं। देखिए हम जैसे यहाँ पे है ना, अब कोई फ़ोटो हमारे नंबर पे सेव किया, जैसे कि हम दूसरे नंबर से अपना फ़ोटो यहाँ पे सेंड कर रहा हूँ। ठीक है, तो ऐसे जब कोई फ़ोटो दोबारा अब सेंड करेगा तो कुछ इस तरीके से आएगा। आइए मैं आपको बता रहा हूँ कैसे। जैसे कि यहाँ पे कोई फ़ोटो है, यहाँ से मैं दूसरे फ़ोन से सेंड कर दिया, और जैसे ही सेंड किया और इसमें फ़ोटो आ गया, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। सारा कुछ मैं लाइव बता रहा हूँ ताकि आपको विश्वास हो सके। अब फोटो यहाँ पे मैंने क्लिक किया, अब देखिए ये फ़ोटो अपने आप नहीं डाउनलोड हो रहे हैं, जब हम क्लिक करेंगे ना तभी डाउनलोड होंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में।